दोस्तों, एक बहुत ही क्रांतिकारी और रेवोल्यूशनरी एक्ट को भारत की फिनेंस मिनिस्ट्री ने हाल ही में इंट्रोड्यूस किया है, जिसका फायदा भारत के करोड़ों छोटे बिजनेसेस को होने वाला है। उसके मुताबिक अगर यहाँ पर कोई सेलर है, वो अपनी प्रोडक्ट को किसी बायर को बेचता है और ये जो बायर है वो उसका जो पेमेंट है उसे मैक्सिमम 45 दिन के अंदर अगर नहीं करता तो यहाँ पर बायर को पेनल्टी लगेगी और वो जो पेनल्टी होगी वो होगी बैंक रेट से 3 गुना मंथली इंटरेस्ट की। और यहाँ पर हो सकता है कि ये जो बायर है उसे इनकम टैक्स भी ज़्यादा चुकाना पड़े। तो ये जो वीडियो है उसमें हम लोग बहुत ही आसान भाषा में समझेंगे कि ये जो section 43BH है वो एक्चुअली है क्या, ये आपको किस तरीके से इंपैक्ट करेगा, आपको यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि आपको मॉनेटरी लॉस ना हो, पैसों का लॉस ना हो, और ऐसी कौन सी 5 कंडीशन है कि जहां पर ये जो एक्ट है वो लागू नहीं होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ये समझना बहुत ही जरूरी है कि भारत की फिनेंस मिनिस्ट्री है, उन्होंने ये एक्ट को क्यों इंट्रोड्यूस किया। यहाँ पर ये जो क्लोज है, section 43B ऑलरेडी एक्ट था, उसका जो क्लोज है, एच क्लोज है, उसको क्यों इंट्रोड्यूस किया, ये समझना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों, आज की डेट में जो ये you know कहीं ना कहीं ये जो सेलर है, जो छोटा बिजनेसमैन है, जिनका टर्नओवर 50 करोड़ से कम का है, उनकी सबसे बड़ी कोई समस्या थी तो वो थी कि वो किसी को प्रोडक्ट तो बेच देता था, लेकिन उसका जो पेमेंट था उसको मिलने में उसको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था। कहीं ना कहीं जितना बायर जो है वो बड़ा होता, जितना कहीं ना कहीं ये जो बायर है उसकी परचेजिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती, उतना यहाँ पर ये जो सेलर है उसको अपना पेमेंट मिलने में डिले होता। और इसके कारण ये जो सेलर है, ये जो बिजनेसमैन है, उसकी वर्किंग कैपिटल की जो साइकिल थी वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच्ड हो जाती। कहीं ना कहीं ये जो बिजनेसमैन है वो कहीं ना कहीं लोन भी उन्होंने लिया हुआ होता है, लेकिन 60 दिन, 90 दिन और 120 दिन या उससे ज़्यादा भी कहीं ना कहीं ये बायर जो है वो लगाता था ये सेलर को पेमेंट करने में, और ये सबसे बड़ी दिक्कत थी। आज की डेट में भारत सरकार एमएसएमईज को कई सारी Loans भी दे रही है, कई सारी you know you know benefits भी दे रही है, लेकिन ये जो पर्टिकुलर प्रॉब्लम था कि जहां पर सेलर को टाइम पे अपना पेमेंट नहीं मिलता था, ये जो समस्या थी वो कंटिन्यू हो रही थी। और कहीं ना कहीं फिनेंस मिनिस्ट्री ने इसके बारे में सोचा और उसके एक सॉल्यूशन के रूप में कहीं ना कहीं section 43B के एच का जो क्लोज है उसको इंट्रोड्यूस किया। ये जो क्लोज है वो क्या बोलता है, ये जो एक्ट है वो क्या बोलता है, ये एक्ट ये बोलता है कि कोई भी सेलर जो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस में आता है, जो एमएसएमई रजिस्टर्ड है, जिनका ऑलरेडी उद्यम रजिस्ट्रेशन जिन्होंने किया हुआ है, ये जो सेलर है वो जब भी बायर को you know कहीं ना कहीं अपनी प्रोडक्ट को बेचेगा तो ये जो बायर है उसको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि वो सेलर को टाइम पे अपना पेमेंट दे।
और वो किस तरीके से इंश्योर किया जा सकता है उसको लेकर के कुछ कंडीशंस है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर इंट्रोड्यूस की गई और ये जो कंडीशन है उसको हम लोग अभी समझते हैं। मानिए कि यहाँ पर बायर और सेलर के बीच में कोई अग्रीमेंट है, यानी कि बायर और सेलर ने एग्रीमेंट किया है कि वो जो पेमेंट है वो 30 दिन में कर देगा, यू नो 40 दिन में कर देगा, 20 दिन में कर देगा, कुछ भी अगर कोई एग्रीमेंट है तो ऐसी कंडीशन में ये जो पेमेंट है वो मैक्सिमम 45 दिन के अंदर डेफिनेटली करना ही पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि बायर और सेलर के बीच में 45 दिन से ज़्यादा का एग्रीमेंट नहीं हो सकता। यहाँ पर कई लोग बोल सकते हैं कि एक एक्ट है जिसका नाम है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, उसके मुताबिक बायर और सेलर कितने भी दिन का you know agreement कर सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकता। लेकिन यहाँ पर ये जो एक्ट है उसमें ये स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है कि ये जो 43BH एक्ट होगा वो आगे के सारे एक्ट होंगे उसको सुपरसीड करेगा, यानी कि ये जो एक्ट है वो इस कंडीशन में सुप्रीम होगा और 45 दिन से ज़्यादा का कहीं ना कहीं एग्रीमेंट नहीं हो सकता। तो ये पहली बात। और दूसरी बात, अगर कोई एग्रीमेंट नहीं किया गया है, यानी कि बायर और सेलर ने कोई भी एग्रीमेंट नहीं किया कि कितने दिन में वो पेमेंट का भुगतान करेंगे, तो यहाँ पर अगर नो एग्रीमेंट है तो यहाँ पर ऐसी कंडीशन में मैक्सिमम 15 दिन का टाइम दिया गया है। ये बहुत ही ज़रूरी है। और अगर ऐसा नहीं करता तो उनको किस तरीके से एग्जैक्ट पेनल्टी लगेगी उसके बारे में अभी हम लोग समझते हैं। नो टाइमली पेमेंट, यानी कि टाइम पर पेमेंट अगर नहीं होता तो सबसे पहले हम लोग अगर पेनल्टी की बात करें तो यहाँ पर बायर को पेनल्टी लगेगी 3 टाइम्स दी बैंक रेट, जो कि मंथली कंपाउंडेड होगा। यानी कि जो भी बैंक रेट होगा, जैसे आरबीआई you know regular interval पे कहीं ना कहीं पब्लिश करती रहती है, उसका 3 गुना पेनल्टी लगेगी और वो जो पेनल्टी होगी उसको मंथली कंपाउंडेड इंटरेस्ट के रूप में वो लगाया जाएगा। यानी कि अगर बैंक रेट 5% है तो ये जो पेनल्टी है वो 15% लगेगी, जो कहीं ना कहीं बायर को you know जो पेमेंट है वो तो चुकाना पड़ेगा सेलर को, उसके साथ ये जो पेनल्टी है वो भी चुकानी पड़ेगी। तो ये पहली बात। दूसरा क्या नुकसान है यहाँ पर you know buyer को, तो वो है डिसअलाउंस, जिसकी वजह से ये जो बायर है उसकी इनकम टैक्स की लायबिलिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी, यानी कि उसको बहुत ही तगड़ा इनकम टैक्स चुकाना पड़ सकता है। अभी ये डिसअलाउंस एक्चुअली क्या है उसको बहुत ही आसान भाषा में हम लोग अभी यहाँ पर समझते हैं। डिसअलाउंस का मतलब क्या है, एक एग्जाम्पल से हम लोग इसको समझते हैं। मानिए कि बहुत ही सिंपलिस्टिक एग्जाम्पल है, you know हम लोग इसमें you know कॉम्प्लेक्सिटी में नहीं जा रहे, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल यहाँ पर हम लोग ले रहे हैं कि किसी ने परचेज किया है 30 लाख रुपए का, ठीक है, वो अभी यहाँ पर सेल कर रहा है 50 लाख रुपए का, यानी कि किसी ने 30 लाख में you know raw material को परचेज किया है और सारी प्रोसेस को करके वो 50 लाख में you know अपनी प्रोडक्ट को बेच रहा है, तो यहाँ पर मुनाफा कितना होगा, प्रॉफिट कितना होगा, तो प्रॉफिट होगा 50 माइनस 30 यानी कि 20 लाख का प्रॉफिट होगा। अब ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि ये जो बिजनेसमैन है उनको केवल और केवल 20 लाख का जो प्रॉफिट आया है उसके ऊपर इनकम टैक्स चुकाना पड़ेगा। ये नॉर्मल सिनारियो है। अभी मानिए कि ये जो बिजनेसमैन है उसने टोटल 30 लाख का परचेज किया है, उसमें से 15 लाख रुपए ऐसे हैं जो ऑलरेडी फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी भी उसने जो you know seller है उसको पेमेंट वो नहीं किया, केवल 15 लाख का ही पेमेंट किया है। फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट हो चुका है, सारी ड्यू डेट you know जा चुकी है, अगर एग्रीमेंट है तो 15 दिन का टाइम ऑलरेडी जा चुका है, एग्रीमेंट नहीं है तो 45 दिन का टाइम ऑलरेडी जा चुका है, तो उसको पेनल्टी तो चुकानी पड़ेगी, लेकिन साथ-साथ जो 15 लाख का जो पेमेंट है वो उसने कहीं ना कहीं सेलर को नहीं किया है, तो ये जो 15 लाख रुपए है वो डिसअलाउंसेस रहेगा। अभी ये 15 लाख डिसअलाउंस रहेगा, उसके कारण उसकी टैक्स की लायबिलिटी के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा उसको हम लोग अभी देखते हैं। ये केस में क्या होगा, जो डिसअलाउड परचेज होगा वो होगा 15 लाख रुपए का, यानी कि यहां पर ये जो बिजनेसमैन है उसका जो टैक्स ऑडिटर है वो क्या करेगा, वो इसका जो प्रॉफिट है वो 20 लाख नहीं लेगा, लेकिन ये 20 लाख प्लस जो डिसअलाउड परचेज है उसका टोटल लेगा। यानी कि यहां पर प्रॉफिट कितना कंसीडर किया जाएगा, प्रॉफिट कंसीडर किया जाएगा 20 लाख प्लस 15 लाख, यानी कि टोटल 35 लाख का यहां पर प्रॉफिट कंसीडर किया जाएगा। अभी आप यहां पर जरा समझिए, अगर 20 लाख का प्रॉफिट होता है तो उस हिसाब से टैक्स स्लैब लागू होगा और उस हिसाब से कहीं ना कहीं उसकी इनकम टैक्स की लायबिलिटी बनेगी। और अगर 35 लाख का अगर you know net profit consider किया जाता है तो उस हिसाब से उसका इनकम टैक्स का जो स्लैब है वो लागू होगा और उस हिसाब से उसे इनकम टैक्स चुकाना पड़ेगा। और अगर वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में ये 15 लाख रुपए जो है सेलर उसको पेमेंट कर देगा तो नेक्स्ट ईयर उसको कहीं ना कहीं इसको कंसीडर किया जाएगा और ये 15 लाख रुपए है उसको you know total profit होगा उसमें से माइनस किया जाएगा, लेकिन उसका बेनिफिट उसको कब मिलेगा, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में। यानी कि ये जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें कहीं ना कहीं ये जो बिजनेसमैन है उसको 35 लाख के ऊपर इनकम टैक्स चुकाना पड़ेगा। यानी कि यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि अगर कोई बिजनेसमैन टाइम पे माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेज जो है उनका पेमेंट नहीं करता तो उनको कितना ज़्यादा मॉनिटरी नुकसान हो सकता है। अभी यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रूशियल चीज समझना जरूरी है और वो है कि यहाँ पर जो सेलर है वो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइज होना चाहिए, इसका उद्यम रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, यानी कि ये रजिस्टर्ड होना चाहिए। लेकिन ये जो बायर है उसका एमएसएमई में रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं है। हो सकता है कि बायर मीडियम एंटरप्राइजेज हो, हो सकता है buyer you know large enterprises हो, हो सकता है कोई भी क्यों ना हो, इनका कहीं ना कहीं रजिस्ट्रेशन जरूरी नहीं है। ये जो सेलर है उनको इसका बेनिफिट मिल रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना। ये जो एक्ट है वो सेलर को कहीं ना कहीं बेनिफिट देने के लिए है, क्योंकि इनका पेमेंट फंसा हुआ है। अच्छे से समझिएगा, यहां पर ये जो सेलर है उसका पेमेंट फंसा हुआ है और उसको कौन फंसाता है? उसको फंसाते हैं ये जो बायर। और जितना लार्ज ऑर्गेनाइजेशन होगा, जितना मोनोपोलिस्टिक ऑर्गेनाइजेशन होगा, उतना कहीं ना कहीं ये जो बायर है वो लेट इसको पेमेंट करेगा। तो इसीलिए ये जो सेलर है उसका एमएसएमई में रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, इनका माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज होना जरूरी है। इनके लिए कोई भी कंडीशन नहीं है, यानी कि अगर कोई भी बायर है, चाहे कोई भी एंटिटी क्यों ना हो, उसके लिए ये बहुत ही ज़रूरी है कि जब भी वो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस के साथ डील करे, उसका पेमेंट वो टाइमली बेसिस पे करे। अभी हम लोग देखते हैं कि ऐसे कौन से पांच you know scenarios है कि जहां पर section 43B H जो है वो लागू नहीं होगा। इसको समझना बहुत ही जरूरी है ताकि आपको पूरा पिक्चर पता चले। तो यहाँ पर पांच सिनारियो कौन से हैं? सबसे पहली कंडीशन है एसेट परचेज, यानी कि अगर कोई छोटे बिजनेसेस है उनके पास से एसेट परचेज करता है, देखिए यहां पर कोई प्रोडक्ट या रॉ मटेरियल या कुछ you know final finish good purchase नहीं कर रहा है, लेकिन कोई एसेट परचेज कर रहा है, ऐसी कंडीशन में यहां पर 45 दिन का या 15 दिन का रूल लागू नहीं होगा। ये केवल और केवल प्रोडक्ट के लिए लागू होगा, एसेट परचेज के केस में ये लागू नहीं होगा। ये पहला एक्सेप्शन है। दूसरा कौन सा है? रिटर्न फाइल्ड अंडर 44 एडी। अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसे है कि जो प्रिजम्पटिव इनकम जो कंसीडर कर रहे हैं, यानी कि उनका profit and loss account, balance sheet कुछ भी नहीं बनता, टोटल उनका टर्नओवर होता है और उस हिसाब से वो इनकम को कंसीडर करते हैं। 44 एडी के you know अंतर्गत वो कहीं ना कहीं अगर कोई बिजनेसमैन है वो अपना रिटर्न फाइल करते हैं तो ऐसी कंडीशन में उनको ये लागू नहीं होगा। तीसरा कौन सा है? तीसरा है मीडियम और लार्ज एंटरप्राइज। जैसे हमने ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कशन किया, मीडियम और लार्ज एंटरप्राइज होंगे उनको ये एक्ट का बेनिफिट नहीं मिलेगा। चौथा कौन सा है? चौथा है सोल्ड बिफोर फर्स्ट अप्रैल 2023, यानी कि ये जो एक्ट है वो 1 अप्रैल 2023 से लागू होगा। और किसी माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस ने 1 अप्रैल 2023 के पहले किसी को अपनी प्रोडक्ट बेची होगी तो वहां पर ये जो एक्ट है वो लागू नहीं होगा। उसके अलावा कौन सा है पांचवा एक्सेप्शंस? बहुत ही छोटे रिटेलर और you know ऐसे लोग की जो अपना टैक्स ऑडिट फाइल नहीं कर रहे हैं, वो अगर किसी माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइजेस से कोई प्रोडक्ट परचेज करेंगे तो उनके लिए ये 15 दिन या 45 दिन का जो रूल है वो लागू नहीं होगा, उनके लिए ये जो एक्ट है वो लागू नहीं होगा। तो ये पांच मेजर एक्सेप्शंस है कि जहां पर section 43BH लागू नहीं होगा। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात, कि कई कंडीशन ऐसी होती है कि जहां पर you know ये एक्ट के कारण छोटे बिजनेसेस को नुकसान भी हो सकता है और इसके रिलेटेड कंसर्न्स भी यहाँ पर कहीं ना कहीं निकल करके सामने आए हैं। हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं कि कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज होती है जैसे कि टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, केमिकल इंडस्ट्रीज, कि जहाँ पर जो बायर होता है वो बहुत ही बड़ा होता है और उसको कहीं ना कहीं जो you know अपनी प्रोडक्ट बेचने वाले सेलर्स होते हैं वो हर एक तबके के होते हैं, यानी कि माइक्रो एंटरप्राइज भी उनको कहीं ना कहीं अपनी प्रोडक्ट बेचते हैं, स्मॉल एंटरप्राइजेज भी बेचते हैं, मीडियम एंटरप्राइजेज भी बेचते हैं और you know large enterprises भी बेचते हैं। अभी ये जो बायर है वो इतना बड़ा है कि उनके पास मल्टीपल ऑप्शंस है। अभी जैसे ही ये रूल लागू होगा, ये बायर के लिए क्या कंडीशन लागू होगी कि जो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस है उनको अपना जो पेमेंट है उसको 45 दिन के अंदर कंप्लीट करना ही है, करना पड़ेगा एक्चुअल केस में। अगर नहीं करेगा तो बहुत तगड़ी पेनल्टी लगेगी, इनकम टैक्स में बहुत ज़्यादा लायबिलिटी लगेगी। तो अभी यहाँ पर बायर क्या करेगा, बायर बोलेगा कि चलो माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइजेस से क्यों अपना प्रोडक्ट परचेज करना, हम क्यों ना मीडियम और लार्ज एंटरप्राइजेस से अपनी प्रोडक्ट कहीं ना कहीं परचेज करें, जहां पर उन्हें 90 दिन या हो सकता है कि 120 दिन या उससे ज़्यादा की भी कहीं ना कहीं क्रेडिट लिमिट मिलती हो। तो ऐसी कंडीशन में बायर का बेनिफिट होगा किन के साथ काम करने में, मीडियम या लार्ज एंटरप्राइजेस के साथ काम करने में, और जो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस होंगे उनको कहीं ना कहीं यहाँ पर नुकसान हो सकता है। और इसके रिलेटेड कई कंसर्न्स आज की डेट में सामने आए हैं। हम लोग एक एग्जाम्पल देखते हैं। ये एग्जाम्पल है टेक्सटाइल इंडस्ट्री का कि जहां पर टेक्सटाइल इंडस्ट्री का जो यूनियन है उन्होंने बोला है कि allow 90 days for payment of goods supplied by MSMEs to textile sector. ये टास्मा का you know कहना है। ये बोल रहे हैं कि एटलीस्ट 90 दिन का टाइम दीजिए तो ताकि जो बायर है वो कहीं ना कहीं हमें भी कंसीडर करे। तो ऐसे स्पेसिफिक सिनारियो में, ऐसी स्पेसिफिक इंडस्ट्री में माइक्रो और स्मॉल इंडस्ट्रीज को ये एक्ट के कारण नुकसान उठाना पड़ सकता है। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो ये जो एक्ट है वो बहुत ही क्रांतिकारी और रेवोल्यूशनरी एक्ट साबित होगा जहां तक हमारे देश के करोड़ों माइक्रो और स्मॉल बिजनेसेस की बात है। तो आज के वीडियो में इतना ही। आपके कोई भी सवाल है आप ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं। जल्द ही मिलते हैं।